नमस्कार, आप देख रहे हैं next9 news political byte और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। माफिया atique ahmed के बेटे asad और शार्प शूटर गुलाम का एनकाउंटर करने के बाद यूपी एसटीएफ ने बताया कि दोनों अपराधियों के पास से दो अत्याधुनिक हथियार बरामद किए गए हैं। पुलिस ने मौके से 7.63 बोर की P88 पिस्तौल और एक ब्रिटिश बुलडॉग को बरामद किया है। दोनों ही हथियार कई सेनाओं द्वारा उपयोग में लाई जाती हैं। ऐसे में खूंखार आरोपियों द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली दोनों पिस्तौल की खूबियों को लेकर जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। बता दें कि बरामद की गई P88 German company Walther द्वारा विकसित एक सेमी ऑटोमेटिक पिस्तौल है। इसकी मुख्य विशेषता एक उच्च क्षमता वाली डबल स्कैड मैगजीन है, जिसे सैन्य और कानून प्रवर्तन उपयोग के लिए डिज़ाइन किया गया है। इस पिस्तौल का वजन भी बेहद हल्का होता है। वजन कम करने के लिए हैंडल को ड्यूरालुमिन से बनाया गया है। walther P88 को मुख्य रूप से सैन्य और कानून प्रवर्तन उपयोग के लिए एक धार के रूप में डिजाइन किया गया था। आप सभी को ये जानना भी बेहद ज़रूरी है कि गौरतलब हो कि इस बार एक बार में इस हथियार से 15 राउंड की फायरिंग भी की जा सकती है। ये हम ब्रिटिश बुलडॉग पिस्टल के बारे में आपको बता रहे हैं। इसे जर्मन सैन्य बलों द्वारा उपयोग किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में अभी इसकी मौजूदा कीमत करीब 1,50,000 रुपये है। ब्रिटिश बुलडॉग 1872 में इंग्लैंड के बर्मिंघम के फिलिप बेलवे एंड सन द्वारा बनाई गई थी। एक लोकप्रिय प्रकार की सॉलिड फ्रेम पॉकेट रिवॉल्वर है। इसकी लोकप्रियता को देखते ही इसके बाद इसे महाद्वीपीय यूरोप और संयुक्त राज्य अमेरिका में गन मेकर्स द्वारा कॉपी किया गया। इसमें 2.5 इंच बैरल की विशेषता थी और इसे 0.442 वेलवे या 0.450 एडम्स का कॉटेज के लिए 5 राउंड सिलेंडर के साथ रखा गया था। वेलवे के बाद में छोटे आकार के .320 रिवॉल्वर और .380 कैलिबर संस्करणों का उत्पादन किया गया, लेकिन उन्हें ब्रिटिश बुलडॉग नाम से चिन्हित नहीं किया गया। इसे इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि ये आराम से किसी भी जेब में आ सके और आसानी से छुपाई जा सके। बता दें कि संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति गारफील्ड को गोली मारने के लिए इसी डिज़ाइन के रिवॉल्वर का इस्तेमाल किया गया था। इस समय ब्रिटिश बुलडॉग को 50,000 रुपये की कीमत पर खरीदा जा सकता है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए next9 news political byte.